नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है छह जुलाई बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में जयपुर में 9 जुलाई को नॉर्थ जोनल काउंसिल की अहम बैठक होगी। इसमें इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर विशेष चर्चा होगी। पांच सितारा होटल रामबाग पैलेस में होने वाली इस बैठक में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सहित आठ राज्यों के मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल हिस्सा लेंगे। सुबह करीब 10 बजे से होने वाली मीटिंग में राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के सीएम और उपराज्यपाल भाग लेंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पशुपालन विभाग में तकनीकी कर्मचारियों के पदों के क्रमोन्नयन एवं राज्य पशुपालन सेवा के अधिकारियों के पदों को क्रमोन्नत एवं पुनर्गठन को मंजूरी दे दी है, जिससे चार सौ पचहत्तर कार्मिकों को पदोन्नति के अवसर प्राप्त हो सकेंगे। गहलोत के निर्णय से विभाग में सहायक सूचना अधिकारी के तीन सौ बावन पदों तथा उप निदेशक के एक सौ तेईस पदों का सृजन हो सकेगा। पुनर्गठन के बाद प्रत्येक संभागीय अतिरिक्त निदेशक कार्यालय में एक अतिरिक्त निदेशक एवं तीन उप निदेशक, जिला कार्यालय में चार उप निदेशक तथा एक वरिष्ठ पशु चिकित्सा अधिकारी होंगे। राजस्थान के सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना ने कहा है कि सहकारी बैंकों एवं उपभोक्ता भंडारों में रिक्त 800 पदों पर भर्ती की जाएगी। आंजना मंगलवार को कृषि अनुसंधान केंद्र दुर्गापुरा के ऑडिटोरियम में Rajasthan state cooperative services officers association एवं association of Rajasthan cooperative subordinate services के नवनिर्वाचित पदाधिकारियों के शपथ ग्रहण समारोह में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि इसके लिए सहकार भर्ती बोर्ड के माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि केंद्रीय सहकारी बैंकों में पूर्व में भी 700 विभिन्न पदों पर भर्ती कर नियुक्तियां दी जा चुकी है। जैसलमेर की नवनियुक्त जिला कलेक्टर व देश की सबसे चर्चित आईएएस टीना डाबी आज बुधवार को जैसलमेर कलेक्टर का पदभार ग्रहण करेंगी। वे डॉक्टर प्रतिभा सिंह से जैसलमेर कलेक्टर का पदभार ग्रहण करेंगी। इस दौरान बुधवार को जिला पर्यटन विकास समिति की बैठक को आगे सरका दिया गया है। पहले ये बैठक बुधवार को डॉक्टर प्रतिभा सिंह की अध्यक्षता में होनी थी। बताया जा रहा है कि टीना डाबी की परफॉर्मेंस को देखते हुए सरकार ने उनको जैसलमेर का कलेक्टर बनाने का फैसला किया है। टीना डाबी वर्तमान में वित्त विभाग में संयुक्त सचिव पद पर कार्यरत हैं। टीना डाबी को कलेक्टर के तौर पर पहली बार पोस्टिंग जैसलमेर मिली है। राजस्थान में अजमेर रेल मंडल के अधीन आगामी 9 जुलाई से अजमेर-पुष्कर स्पेशल रेल सेवा बहाल हो रही है। अजमेर मंडल से अधिकृत पुष्ट पुरानी जानकारी के मुताबिक इस रेल का सप्ताह में पाँच दिन संचालन होगा। गाड़ी संख्या शून्य नौ छः शून्य सात सोमवार, बुधवार, गुरुवार, शनिवार, रविवार को अजमेर से प्रातः नौ पचास पर रवाना होकर दस पचास पर पुष्कर पहुंचेगी और वापसी में गाड़ी संख्या शून्य नौ छः शून्य आठ बनकर पुष्कर से शाम चार बजे रवाना होकर पाँच बजे अजमेर पहुंचेगी।
सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन के बाद भी कोटा शहर में धड़ल्ले से इसकी बिक्री हो रही है। पॉलीथीन पर बैन होने के बाद भी हर दुकान पर आसानी से पॉलीथीन मिल जाएगी। ऐसे में कोटा नगर निगम के अग्निशमन विभाग की टीम ने मंगलवार को बाजार में सर्च अभियान चलाया। नगर निगम कोटा उत्तर अग्निशमन विभाग की टीम ने अग्निशमन अधिकारी राकेश व्यास के नेतृत्व में बाजारों में सर्च अभियान मंगलवार सुबह शुरू किया। इसके बाद बाजार में हड़कंप मच गया। सर्चिंग के दौरान बल्ली मार्केट में गोदाम में जब छापा मारा गया तो वहां बड़ी मात्रा में पॉलीथीन मिली। ये पॉलीथीन बाजारों में दुकानों पर सप्लाई की जानी थी। जयपुर के वन्यजीव प्रेमियों का लंबा इंतजार खत्म हो गया है। मंगलवार को वन्यजीव एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत ग्वालियर के गांधी जूलॉजिकल पार्क से 400 किलोमीटर का सफर तय कर टाइगर शिवाजी जयपुर पहुंचा। वन विभाग के आला अधिकारियों के देखरेख में जयपुर लाए गए चार साल के शिवाजी को फिलहाल नाहरगढ़ बायोलॉजिकल पार्क में तीन सप्ताह तक क्वारंटाइन रखा जाएगा। इसके बाद शिवाजी को ओडिशा से लाई गई टाइग्रेस रानी के साथ जोड़ा बनाकर रखने की तैयारी है। जैसलमेर के सबसे बड़े सरकारी हॉस्पिटल में इन दिनों मरीजों को एक्सपायरी दवाइयां दी जा रही है। जवाहर हॉस्पिटल के निःशुल्क दवा काउंटर पर एक्सपायर ओआरएस का पाउडर दिया जा रहा है। मरीजों के परिजनों ने इसका एक वीडियो भी बनाया है। वहीं अधिकारियों ने इस बारे में जानकारी नहीं होना बताया। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा है तो दवा काउंटर वालों पर कार्यवाही करेंगे। जैसलमेर के जवाहर अस्पताल में जुलाई 2020 में बनाया हुआ और जून 2022 में एक्सपायर लिखा हुआ ओआरएस पाउडर निःशुल्क दवा काउंटर पर मरीजों को दिया जा रहा था। अजमेर में राशन डीलर की ओर से सामग्री का गबन कर खुर्द-बुर्द करने का मामला सामने आया है। बार बार नोटिस देने के बावजूद कोई जवाब प्रस्तुत नहीं किया गया। ऐसे में रसद विभाग ने गंज थाने में मामला दर्ज कराया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। प्रवर्तन निरीक्षक राहुल भावरिया ने गंज थाने में रिपोर्ट देकर बताया कि प्रवर्तन अधिकारी अब्दुल सादिक की ओर से चार अप्रैल को उचित मूल्य की दुकान छोटी नागफणी कोड संख्या एक नौ पाँच शून्य एक की जांच की तो दुकान बंद पाई गई, जिसके कारण उपभोक्ताओं को राशन सामग्री उपलब्ध नहीं हो पा रही है। प्रवर्तन अधिकारी ने डीलर बजरंगपुरी से दूरभाष पर संपर्क कर बात करना चाहा, परंतु मोबाइल बंद आया। दुकान के बाहर मूल्य एवं स्टॉक प्रदर्शन नहीं था। उचित मूल्य दुकान पर दुकानदार का नाम, पता, मोबाइल नंबर व दुकान खुलने का समय भी नहीं लिखा हुआ था। सिरोही में आर्थिक एवं सांख्यिकी और रजिस्ट्रार ऑफिस वर्तमान में उधरती परतों वाले भवन में चल रहा है। इस विभाग को राज्य सरकार ने नया भवन बनवाकर छह महीने पहले ही सौंप दिया था। विभाग ने बोर्ड भी लगाया और बिल्डिंग के बाहर मुख्य द्वार के ऊपर बल्ब जलाकर इतिश्री कर ली। कलेक्ट्रेट परिसर स्थित कृषि विभाग के आत्मा भवन से लगती बिल्डिंग में ये ऑफिस चल रहा है, जो जर्जर हालत में है।
अजमेर व ब्यावर के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ओर से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच जयपुर को भेजे गए नोट नकली मिले हैं। इसमें पचास रुपए के छः और सौ रुपए के उन्नीस नोट हैं। आरबीआई की असिस्टेंट जनरल मैनेजर की रिपोर्ट पर कोतवाली थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। वसुंधरा कॉलोनी, गोपालपुरा थाना, बजाज नगर, जयपुर सहायक महाप्रबंधक तृप्ति तोसावरा ने नोडल पुलिस थाना जयपुर पूर्व गांधीनगर जयपुर को रिपोर्ट दी है। इसमें बताया गया कि नवंबर 2021 से माह अप्रैल 2022 की अवधि के दौरान अजमेर जिले के भारतीय स्टेट बैंक ब्यावर और भारतीय स्टेट बैंक अजमेर से पचास रुपये के छः नोट और सौ रुपये के उन्नीस नोट भेजे गए हैं, जो नकली पाए गए हैं। बिजली चोरी और मीटर से छेड़छाड़ पर रोक के लिए अजमेर डिस्कॉम ने बिजली के मीटर घरों के बाहर लगाने का फैसला किया है। सर्विस लाइन भी पूरी तरह से घर के बाहर ही दिखाई देगी। इसके लिए ग्रामीण क्षेत्रों में अजमेर डिस्कॉम का सर्विस लाइन विजिबल अभियान की शुरुआत की गई है। झुंझुनू में पिछले सात दिनों से अभियान की शुरुआत कर दी गई है। ग्रामीण क्षेत्र के सभी मीटर घरों के बाहर नहीं लग जाते तब तक ये अभियान चलेगा। झुंझुनू एससी ओम प्रकाश मेहला ने बताया कि सभी फीडर इंचार्ज को जिम्मेदारी सौंपी गई है। अपने क्षेत्र ग्रामीण इलाकों में कार्य शुरू कर दिया गया है। जिले के सभी गाँवों में ये कार्य किया जाएगा। राजस्थान में जलदाय विभाग में पानी की योजनाओं के श्रेष्ठ नियंत्रण के लिए राज्य सरकार अब सिस्टम बदलने की तैयारी कर रही है। पीएचईडी में प्रत्येक रीजन स्तर पर चीफ इंजीनियर लगाने पर विचार किया जा रहा है। यदि ये प्रस्ताव स्वीकृत होता है तो विभाग को चार नए चीफ इंजीनियर और मिलेंगे। पहले जलदाय विभाग में एक चीफ इंजीनियर ही पूरे राजस्थान में पानी की योजना पर नियंत्रण करता था, लेकिन वक्त के साथ साथ योजनाओं के दबाव के कारण चीफ इंजीनियर की नई पोस्ट क्रिएट की। करोड़ों की योजनाओं पर नियंत्रण के लिए पीएचईडी में अब नए प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है, जिसमें हर रीजन की चीफ इंजीनियर के हाथ में कंट्रोल होगा। अभी एडिशनल चीफ इंजीनियर रीजन का कंट्रोल होता है। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने भाजपा नेताओं के उदयपुर दौरे पर सवाल उठाए हैं। पीसीसी चीफ ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी नेताओं का जनता से कोई सरोकार नहीं है। इनके बीच एक अंधी दौड़ चल रही है, जिसमें इन्हें बस मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार बनना है। इसलिए ना इनके अंदर कोई संवेदनाएं बची है और ना ही प्रदेश को लेकर इनके पास कोई विजन है। यही वजह है कि घटना के सात दिन बीत जाने के बाद और हैदराबाद से मौज मस्ती काटकर वापस आने के बाद भाजपा के नेता कन्हैया लाल के घर जा रहे हैं। डोटासरा ने कहा कि सीएम अपना जोधपुर दौरा रद्द कर उदयपुर पहुंचे। डीजी, सीएस, एसीएस होम और मैं भी उदयपुर गया, पर उस समय भाजपा का कोई नेता नहीं पहुंचा था। सरकारी विद्यालयों के बच्चों के लिए शुरू की गई अन्नपूर्णा योजना का नाम बदल दिया गया है। अब इसे बाल गोपाल योजना के नाम से पहचाना जाएगा। यही नहीं, अब दूध भी पाउडर वाला पिलाया जाएगा। बच्चों को स्कूलों में रोजाना के बजाय सप्ताह में दो दिन मंगलवार और शुक्रवार को पाउडर से बना दूध मिलेगा। सरकार ने जब ये योजना शुरू की थी तो पहले रोजाना दूध पिलाने का प्रावधान किया था और ये दूध भी सरस डेयरी से खरीदा जाता था। अब नए आदेशों के मुताबिक पाउडर वाला दूध बनाकर बच्चों को पिलाया जाएगा।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।